Hello guys, welcome back to my channel Only 10th. तो आज हम करेंगे अगला टॉपिक जो है solution of quadratic equation by completing the square method. I hope आपने जो पहला वाला टॉपिक है फैक्टर फैक्टराइजेशन मेथड वाला वो कर दिया होगा, ठीक है। तो अब हम अग-, अगले टॉपिक पर जाते हैं जो है completing the square method. Okay, तो आप सबसे पहले क्वेश्चन ये आपके दिमाग में आ रहा होगा कि फैक्टराइजेशन मेथड कब यूज़ करना है और कंप्लीटिंग square method कब यूज़ करना है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन हम पहले इस एग्जांपल से देख लेते हैं। ये एग्जांपल जो है आपको पेज नंबर 37 पे मिल जाएगा। पेज नंबर 37 पे एक बहुत ही अच्छा कन्वर्जेशन किया गया है टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में, तो आप एक बार वो भी पढ़ लीजिए तो आपको, ताकि आपको जो मैं बता रहा हूँ वो जल्दी से समझ में आ जाए, ठीक है। तो पहला जो इक्वेशन यहाँ पे दिया गया है वो हम देख लेते हैं, x square plus ten x plus two equal to zero. ये अभी हमें इक्वेशन दिया गया है, ठीक है। फैक्टराइजेशन मेथड से हम क्या करते थे, हम इस बी को ऐसे स्प्लिट करते थे, जो स्प्लिट करने पे इसका दो नंबर्स का एडिशन 10 हो और ये दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन जो है वो ए इंटू सी यानी टू वन ज़ा टू इंटू वन टू हो, ठीक है। तो इसमें हम चलो 10 के कुछ नंबर्स लेके देखते हैं कि वो 2 के मल्टीपल्स में आते हैं क्या। ओके, तो नाइन प्लस वन टेन होता है, बट नाइन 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 वन ज़ा नाइन होता है, वो 2 नहीं होता है। वैसे ही एट प्लस टू टेन होता है, बट वो एट इंटू टू सिक्सटीन होता है। सेवन इंटू थ्री ट्वेंटी वन होता है, बट सेवन प्लस थ्री टेन होता है, बट वो इंटू करने पे ट्वेंटी वन होता है। तो जैसे जैसे हम आगे आगे जाएंगे तो ये वैसे ही नंबर्स बढ़ते जाएंगे, बट मल्टीप्लिकेशन करने पे किसी भी नंबर का वैल्यू जो है वो 2 नहीं आता है। ओके, तो इस टाइम पे, इस समय पे हमें यूज करना है कंप्लीटिंग द square method, ठीक है। जब हम दो, दो फैक्टर्स निकालते हैं या फिर जो टर्म को हम स्प्लिट करते हैं उसका मल्टीप्लिकेशन जब हमें जो चाहिए ए इंटू सी वो नहीं मिलता है, तब हम जो है वो completing the square method use करते हैं। ओके, तो इसमें तीन रूल्स है ये कंप्लीटिंग द square method में करने के लिए तीन रूल्स है। पहला क्या होता है, shift constant terms to R H S, ठीक है। शिफ्ट, ये जो कांस्टेंट टर्म जो नंबर ये जो 2 है वो यहाँ पे कांस्टेंट टर्म इसे कहा गया है, ठीक है। तो इसको हमें आर एच एस में शिफ्ट करना होता है। फिर convert the L H S into square of the binomial, फिर ये जो एल एच एस साइड बचता है इसको हमें बाइनोमियल स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और कन्वर्ट करने के बाद में remove square of the binomial and put square root to the R H S side. फिर जो हमें आर एच एस में आंसर आता है उसको हम स्क्वायर रूट में लिखते हैं, ठीक है। तो मैंने अब इन तीनों पॉइंट्स में जो आपको बताया है वो स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे हम इस एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं, ठीक है। एक तो आपको समझ में आ गया कि कंप्लीटिंग square method कब यूज करना है, ठीक है। उसके तीन रूल्स क्या होते हैं, उसके तीन स्टेप्स क्या होते हैं वो भी आपने देख लिया, ठीक है। तो अब हम ये जो तीन स्टेप्स है वो एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं, ठीक है। तो x square plus ten x plus two equal to zero, ये हमारा इक्वेशन है। ओके, फर्स्ट स्टेप क्या है, shift constant term to R H S.
ठीक है, तो कांस्टेंट इसमें क्या है, टू, टू को हमने क्या शिफ्ट करना है, आर के साइड में शिफ्ट करना है, तो वो क्या हो गया, माइनस टू हो गया। ठीक है, तो अब ये जो बाइनोमियल हमें मिला है x square plus ten x, ठीक है, इसको हमें आ, उसके पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये जो फॉर्मूला है x plus a the whole square is equals to x square plus two a x plus a square. ठीक है, अब इस फॉर्मूला में जो ये पार्ट वाला है, ये पार्ट जो है वो हमें यहाँ, यहाँ पे मिल चुका है, बट हमें ये जो प्लस ए स्क्वायर है वो निकालना है। तो प्लस ए स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, हमें ये जो टेन एक्स है ये इस फॉर्म में, ये टू ए एक्स के फॉर्म में इसको फिट करना है। ठीक है, ये टेन एक्स को हमें ऐसे लिखना है कि वो ये टू एक्स फॉर्म में आ जाए। अब कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, अभी एक्स स्क्वायर प्लस, अभी हमने टू एक्स फॉर्म में करना है तो मैंने टू लिख दिया। ठीक है, तो ए एक्स है वो लिख दिया। अब जो अपना बी है, आप बी को कैसे लिखोगे, आप बी को स्प्लिट कर सकते हो, बी, बी यानी जो टेन है उसको हम स्प्लिट कैसे कर सकते हैं, टू इंटू फाइव ऐसे भी स्प्लिट कर सकते हो, बराबर। तो ये जो, ये जो, ये जो टू एक्स के फॉर्म में हमें मिल चुका है, जब आप इसका मल्टीप्लिकेशन करोगे five into two ten into x ten x, ठीक है, x square plus ten x, meaning तो एक ही हुआ, बट हमने इसको इस टेन एक्स को एक अलग फॉर्म में लिख दिया। ठीक है, और इस फॉर्म में फिट होने के लिए हमें ऐसे ऐसे को लिख दिया is equals to minus two. ठीक है, तो अब हमने क्या करना है, अब हमने जो बी टर्म है उसको स्क्वायर करके दोनों तरफ ऐड कर देना है, यानी कि ऐसे, इस ऐसे लिखना है। ठीक है, तो x square plus two x into five plus five square is equals to minus two x plus five the whole square. ठीक है, तो अब हमें इस टर्म को a square plus two a b plus b square is equals to a plus b the whole square, इसमें इसको कंपेयर करना है। ठीक है, तो कंपेयर करने पे हमें क्या आ, मिलता है कि ये जो टर्म है, ठीक है, इसमें से हमें ए एक्स जो है वो मिल चुका है, बी जो कि फाइव है वो मिल चुका है। तो हम इसको ए प्लस बी यानी कि x plus five the whole square ऐसे लिख सकते हैं, और इज इक्वल टू क्या है, minus two plus five square का क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो x plus five the whole square, तो इसको सॉल्व करने पे हमें मिलता है ट्वेंटी थ्री। ठीक है, तो अब हमें जो अपना थर्ड स्टेप है, मतलब क्या, remove square of the binomial and put square to R H S side. ठीक है, ये वाला जो है वो हमें अभी यहाँ पे करना है। तो x plus five is equals to plus minus under root twenty three. जब भी हम रूट निकालेंगे और यहाँ पे मतलब जब स्क्वायर हम निकालेंगे तो यहाँ पे रूट आता है, तो ये प्लस माइनस रूट आना चाहिए। ठीक है, तो अब हम इसका क्या करेंगे, एक पहले पॉजिटिव साइड लेंगे फिर नेगेटिव साइड लेंगे। ओके, तो first taking positive, so x is equal to positive root twenty three और ये माइनस फाइव यहाँ आ जाएगा तो minus five plus root twenty three और x is equal to minus five minus root twenty three. तो ये दो आंसर जो है वो हमें x के मिल चुके हैं, यानी कि ये जो दो है वो रूट से गिवन इक्वेशन के, ठीक है। तो अब एक और क्वेश्चन होगा कि सपोज अगर ये जो टेन एक्स है तो हमने इस टेन एक्स को तो हमने स्प्लिट कर लिया, इंटू कैसे स्प्लिट कर दिया, टू इंटू फाइव के फॉर्म में स्प्लिट कर सके हम, ओके, और स्प्लिट करके हम इसके साथ उसको कंपेयर भी कर सके, हमें ए और बी के टर्म्स भी यहाँ पे मिल गए। बट कुछ कंडीशन कभी-कभी ऐसी होती है जैसे कि यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा x square plus three x is equals to seven, okay sorry हाँ दोबारा बोलता हूँ, x square plus three x is equals to seven, okay. तो इस थ्री को हम अब कैसे स्प्लिट करेंगे, क्योंकि टेन था तो हमने टू इंटू फाइव यहाँ पे कर दिया, बट यहाँ पे हम थ्री को नहीं कर पाएंगे। तो इस टाइम पे हमें क्या करना है, एक्स स्क्वायर प्लस, अभी हमें इसको किस किस तरह फिट करना है, टू ए एक्स के फॉर्म में, मतलब ये ये जो फॉर्मूला है टू ए बी, इस फॉर्म में इसको हमें फिट करना है, ठीक है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, टू आप फॉर्मूला के जैसा लिख देंगे टू ए तो हमें पता है कि एक्स ही है, तो हम बी को ऐसे लिखेंगे थ्री बाय टू, ठीक है। थ्री बाई टू मैंने यानी क्या हुआ, ये अगर टू और टू कैंसिल होता है तो हमें थ्री एक्स ऐसे ही मिलता है, ठीक है। तो टू बाई टू भी कर दिया इक्वल टू सेवन। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे टू से डिवाइड किया, ताकि क्यों किया, हमें x square plus two a और बी की जो है ए और बी हमें मिल सके, ए और बी के फॉर्म में हम अपने इक्वेशन को कंपेयर कर सके, ठीक है। तो अगर आप टेन से कर नहीं पा रहे हो तो आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको इस, इसमें हम स्प्लिट नहीं कर, जैसे हमने यहाँ पे स्प्लिट हम कर पाए तो हमने कर दिया, बट कुछ कुछ सम जगह पे ऐसा होगा कि हम स्प्लिट नहीं कर पाएंगे, तब हमें ये फॉर्म यूज करना पड़ेगा, ठीक है। और एक मेन इसमें इंपॉर्टेंट है कि जब भी हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे, ये जो एक्स स्क्वायर जो पहला टर्म है उसका उसका जो कोएफिशिएंट जो होता है वो हमेशा वन होना चाहिए, ठीक है। ये बात ध्यान में रखना है, बस बाकी ये टाइप सेम ही है, ठीक है। थोड़ा सा ये मुश्किल है बट इतना भी नहीं, थोड़ा सा प्रैक्टिस से ही आपको आ जाएगा। बस आपको टाइप समझना है कि कंप्लीटिंग square method कब यूज करते हैं, जबकि हम इसका मल्टीप्लिकेशन जो हमें चाहिए वो नहीं मिलता है, तब हम कंप्लीटिंग square method यूज करते हैं, ठीक है। तो चलो अब हम ही अब हम अपने अगले प्रैक्टिस सेट की ओर बढ़ते हैं ताकि आपको एक अच्छे से क्लियर समझ में आ जाए, ठीक है। तो Practice Set 2.3 का पहला question, x square plus x minus twenty is equals to zero, ठीक है। हमारा फर्स्ट स्टेप क्या करना है, हमें हमें कोई अपना जो कांस्टेंट है उसे राइट राइट साइड शिफ्ट करना है, तो माइनस ट्वेंटी बन जाता है ट्वेंटी, ठीक है। तो अब ये हमें बाइनोमियल का स्क्वायर करना है, convert L H S into binomial square करना है, ठीक है। उससे पहले हमें क्या करना है, हमें इस टर्म को अपने फॉर्मूला की तरह, मतलब इसको टू ए बी के फॉर्म में हमें फिट करना है, टू ए बी के फॉर्म में फिट करना है, ठीक है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस टू लिख दिया हमने इंटू x as it is लिख दिया हमने, इंटू वन अपॉइंट टू कर दिया, यानी कि अब ये किस फॉर्म में आ गया, x square plus two a into b इस फॉर्म में आ गया। अगर यहाँ पे टू टू अगर हम कैंसिल भी करते हैं तो ये हमारा एक्स टर्म ही आ गया। मतलब हमने क्या किया, इस एक्स टर्म को हमने इस फॉर्म में लिख दिया, ठीक है, ताकि हम इसको टू ए बी के फॉर्म में फिट कर सके। इज इक्वल्स टू ट्वेंटी भी लिख दिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, जो हमारा बी टर्म है इसको स्क्वायर, स्क्वायर करके दोनों तरफ ऐड कर देना है, ये स्टेप ध्यान में रखना है, ठीक है। तो x square plus two a b plus ये जो हमारा बी था दोनों तरफ ऐड कर दिया, तो one upon two the whole square is equals to twenty plus one upon two the whole square. तो हम इस टर्म को, इस पूरे टर्म को इससे कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो इससे कंपेयर करने पे हमें a plus b the whole square मिल जाएगा। कैसे, एक्स हमारा ए हुआ, वन बाई टू हमारा बी हुआ, तो हमें लिख दिया x plus b, a plus b is equals to whole square, यानी x plus one by two is equals to whole square is equals to twenty plus ये one upon two whole square क्या होता है, वन बाई फोर। ओके, तो अभी आ-, आ-, आगे हमें क्या करना है, x plus one upon two whole square is equals to, अभी हमें इस पार्ट को पहले सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमें मिलता है eighty plus one upon four, तो ये ब-, बन जाता है एटी वन बाई फोर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपना थर्ड स्टेप करेंगे, जो है वो स्क्वायर्स नि-, निकाल देंगे, ठीक है। तो स्क्वायर निकालने पे यहाँ पे बन जाता है is equals to plus, plus minus under root eighty one by four. अभी एटी वन बाई फोर हम इसको कैसे लिखेंगे, क्योंकि एटी वन जो है वो नाइन का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर जो है एटी वन होता है और टू का स्क्वायर जो है वो फोर होता है। तो हमने इसको इस फॉर्म में लिख दिया और उसके रूट्स निकाल दिए, ठीक है। तो टेकिंग पॉजिटिव और नेगेटिव हम लिखेंगे, मतलब पहले हम पॉजिटिव नाइन बाई टू से सॉल्व करेंगे, फिर नेगेटिव नाइन बाई टू से सॉल्व करेंगे। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो या तो फिर, अ, ये टर्म लिख के बीच में और लिख के ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम अगले स्टेप से और ही लिखेंगे, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे, x is equals to nine by two minus one by two, इसको हमने ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन कैसे आएगा, नाइन, नाइन माइनस टू क्या होता है, नाइन माइनस वन क्या होगा, एट, और ये टू एज इट इज, ठीक है। तो eight by two is equals to four. Similarly अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, x is equals to nine by two minus one, one by two, तो माइनस नाइन माइनस वन क्या होता है, टेन, टेन बाई टू, ठीक है। तो x इज इक्वल्स टू क्या आया, माइनस फाइव। तो four comma minus five are the roots of the given equation, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बहुत ही सिंपल है, देख लेते हैं। X square plus two x minus five equal to zero, ठीक है। तो हम पहले अपने स्टेप्स फॉलो करेंगे, कांस्टेंट टर्म को आर एच एस साइड शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। शिफ्ट कर दिया, उससे पहले हम क्या चेक करेंगे, हमारा एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या वन है, बिल्कुल वन है, तो हम आगे अभी बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हमें टू एक्स को इस किस फॉर्म में फिट करना है, टू ए बी के फॉर्म में फिट करना है। तो हम इसको क्या करेंगे, x square plus two x into one का कर देंगे, तो ये टू ए बी के फॉर्म में फिट हो गया है, इज इक्वल्स टू फाइव कर देंगे, ठीक है।
हमने सिर्फ इसको वन से मल्टीप्लाई कर दिया। एक, एक और तरीके से मतलब हम चेक कर सकते हैं, यानी कि जब ये अगर आप इसका मल्टीप्लिकेशन करोगे या फिर इसका जब आप सॉल्व करोगे तो ये टर्म आना चाहिए, तब आपका ये वाला टर्म जो है वो सही है, समझ लेना, ठीक है। अभी two into x into one two x correct है, ओके। तो आगे देख लेते हैं। तो हम अभी ये क्या कर सकते हैं, ये जो टू ए बी हमें मिल चुका है, तो अब हम क्या करेंगे, x square plus two x into one plus ये जो बी है स्क्वायरिंग स्क्वायर करके दोनों तरफ ऐड कर, कर देंगे, plus one square is equal to five plus one square, okay. So compare with a square plus two a b plus b square is equals to a plus b the whole square. इस टर्म को इस टर्म से कंपेयर करेंगे, कंपेयर करने पे हमें क्या मिलेगा, ए और बी की वैल्यू मिल गई, तो a plus b the whole square is equals to how much, five plus one square that is five plus one six, simple. तो x plus one is equals to, अभी स्क्वायर अगर हम निकाल देंगे तो यहाँ पे आज क्या आ जाएगा, plus minus under root six आ जाएगा, ओके। तो हम क्या करेंगे, x is equals to under root six, ये प्लस वन जो यहाँ जाके माइनस वन हो, हो जाएगा, और x is equals to minus under root six minus one, तो ये दो हमारे जो रूट्स है वो this are the roots of the given equation, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो हम एक, एक बार नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं, ठीक है। तो m square minus five m is equals to minus three, okay. तो यहाँ पे अब नेगेटिव टर्म आया है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो हम पहले क्या चेक करेंगे कि हमारे एम, एम स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो क्या है, वन है, ओके। तो हम प्रोसीड कर सकते हैं, हमें वन ही चाहिए, ओके। तो हम फाइव एम को किस तरीके से फिट करेंगे, टू ए बी के फॉर्म में फिट करेंगे। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया था ना कि अगर आप, अ, अगर हम उसको स्प्लिट नहीं कर पा रहे ठीक से तो हम क्या करेंगे, तो वो हम यूज करेंगे यहाँ पे। जैसे कि five m square minus two, two लिख दिया, ए, ए जो है अपना एम हो जाएगा, और बी, बी हमको कैसे लिखना है, फाइव बाई टू लिखना है, ठीक है, क्योंकि जब टू और टू हम कट करेंगे तो हमारा फाइव एम जो है वो एज इट इज हमें मिल जाएगा। तो हमने फाइव एम को टू ए बी के फॉर्म में फिट कर दिया है, ठीक है। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि हमने टू से, अ, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया ताकि हमें टू ए ए बी के फॉर्म में, टू ए बी के फॉर्म में इसको हम फिट कर सकें, is equals to minus three, ठीक है। तो अब अभी हमारे बी जो है फाइव बाई टू मिल चुका है, तो हम बी को स्क्वायर करके दोनों तरफ उसको जो है वो ऐड कर देंगे, ठीक है। तो m square minus two m into five by two plus five by two the whole square is equals to minus three plus five by two the whole square, ठीक है। तो ये हमारा जो है अपना बाइनोमियल स्क्वायर जो हमें मिल चुका है, इसको हम कंपेयर करेंगे अपने फॉर्मूला से। फॉर्मूला से फिर हमें क्या मिलेगा, ए माइनस बी, यानी ए जो है अपना एम है, बी जो है फाइव बाई टू है, होल स्क्वायर मिल गया।
तो हम इसको कैसे लिखेंगे, minus three plus twenty five by four, squaring करके दोनों का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब हम पहले इस आर एच एस साइड को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसको क्या आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो twelve plus twenty five by four आएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेल्व करेंगे तो क्या आएगा, थर्टीन बाय फोर आंसर आएगा, ठीक है। तो अब हम अब टाइम है स्क्वायरिंग हटाने का, ठीक है। तो स्क्वायर हटाने पे यहाँ पे क्या आएगा, plus minus under root thirteen by four. Thirteen by four को हम कैसे लिख सकते हैं, under root thirteen upon two, क्योंकि टू जो टू इंटू टू होता है वो टू इंटू टू यानी फोर होता है, तो अंडर रूट फोर का क्या आएगा आंसर, टू आएगा। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, m is equals to positive under root thirteen upon two, ये यहाँ जाएगा तो प्लस फाइव बाई टू हो जाएगा, और m is equals to minus under root thirteen upon two plus five by two, ठीक है। तो under root thirteen plus five upon two minus under root thirteen plus five upon two, this are the two roots of the given equation, ठीक है। तो बढ़ते हैं अभी हमारे फोर्थ क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन में दिया गया है nine y square minus twelve y plus two is equal to zero. Okay, तो अब हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि वाई स्क्वायर या जो भी पहला स्क्वायर का कोएफिशिएंट होगा वो वन होना चाहिए, बट यहाँ पे वन है क्या, नहीं है, तो हमें पहले यहाँ पे इसको वन करना पड़ेगा, ठीक है। तो वन करने के लिए हम क्या करेंगे, नाइन से हम थ्रू आउट डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो नाइन से यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो क्या बच जाएगा, y square minus twelve by nine y plus two by nine is equal to zero upon nine, ठीक है। फर्दर सॉल्विंग करने पे क्या मिलेगा, y square minus four by three, मतलब थ्री फोर ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो four by three y plus two by nine is equal to zero. अब हमें इस फॉर्म में मिल चुका है। अभी हमारा फर्स्ट स्टेप हम क्या अप्लाई करेंगे, कांस्टेंट टर्म इस तरफ आरएचएस के साइड सेंड कर देंगे। So y square minus four by three y is equals to minus two by nine, ये अभी हमें हमें मिल चुका है। अब हमें इस टर्म को ऐसे चेंज करना है कि हमें वो टू ए बी के फॉर्म में फिट करना है, ठीक है। तो y square minus two y as it is जो ए है, तो बी को हम कैसे लिखेंगे, four upon three into two कर देंगे, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो अगर ये टू और टू अगर कैंसिल हो गया तो ये फोर बाय थ्री वाई ही रहेगा, मतलब हमने इस टर्म को इस फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। इस फॉर्म में लिखने पे हमारा हमें जो है हमारा बी भी मिल गया है, ठीक है। तो is equal to minus two by nine, okay. तो अब हमारा वाई स्क्वायर क्या हो गया, y square minus two y, तो four upon three into two six हो गया, is equal to two by nine, ठीक है। तो अब हम इसको फर्दर सॉल्व क्या करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, हम इसको लिख सकते हैं। तो मैंने नेक्स्ट लाइन में वही लिख दिया, y square minus two y upon into two into three is equal to minus two upon nine, ठीक है। तो अब हमें जो बी टर्म जो अपना मिल चुका है, तो हम दोनों तरफ स्क्वायरिंग करके इसको ऐड कर, कर देंगे और अपना बाइनोमियल स्क्वायर हमें जो है वो मिल जाएगा। बाइनोमियल स्क्वायर अभी हमें एक बार मिल गया, हम कंपेयर करेंगे इससे, फिर हमें ए और बी की वैल्यू भी मिल जाएंगी। ए हो गया अपना वाई और बी हो गया माइनस बी हो गया अपना टू बाय थ्री।
the whole square is equals to, इसको अब हम सॉल्व करेंगे तो जो है minus two by nine plus two का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, ये फॉर्म मिल गया। इसको हम आगे और सॉल्व करें तो हमें क्या मिलता है, टू अपॉन नाइन हमें मिल जाता है। ठीक है, तो अब आप अब टाइम है स्क्वायर हटाने का, तो स्क्वायर हटाने पे क्या आ जाता है, y minus two by three is equals to plus minus under root two upon nine, which means is equals to plus minus root two upon three, मतलब थ्री इंटू थ्री नाइन होता है, तो रूट नाइन का थ्री। ठीक है, तो अब एक बार हम यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव लिख लेंगे। ठीक है, तो y minus two by three is equals to root two by three और y minus two by three is equals to minus two by three, minus ये प्लस और ये माइनस। ठीक है, तो ये वाला सॉल्व करते हैं पहले। सो y is equals to क्या आएगा, रूट टू बाई थ्री, ये माइनस टू बाई थ्री यहाँ आके plus, so plus two by three, so y is equals to root two plus two upon three. यहाँ पे देखें तो y is equals to minus root two upon three plus two by three, इसको सॉल्व करने पे आंसर आएगा under root two plus two by three. तो ये दो है हमारे रूट्स होते हैं अपने गिवन इक्वेशन के। So this are the roots of the given equation. Let's come up to fifth question जो कि है two y square plus nine y plus ten is equals to zero. ठीक है, तो पहले हमें चेक करना है कि हमारा वाई जो वाई स्क्वायर को जो टर्म है वो वन वन होना चाहिए, जो कि वन नहीं है, यहाँ पे टू दिया गया है। तो हम टू थ्रू आउट जो है वो टू से डिवाइड करेंगे। ठीक है, डिवाइड करने पे हमें क्या मिलता है, y square plus two by nine और टेन बाई टू हो जाता है five is equals to zero. ठीक है, फर्दर अगर हम देखेंगे तो कांस्टेंट टर्म को हमें आर एच की तरफ सेंड कर देना है, तो y square plus nine by two y is equals to minus five. ठीक है, माइनस फाइव यहाँ पे लिख दिया हमने। तो अभी हमें नाइन बाई टू को इस फॉर्म में चेंज करना है टू ए बी में, टू ए बी के फॉर्म में उसको हमें फिट करना है नाइन बाई टू को। ठीक है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, y square plus two y, nine by two का हम लिखेंगे nine upon two into two. ठीक है, यानी टू ये टू ये टू जब कट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, नाइन वाई बाई टू ही मिलेगा। तो हमने इस टर्म को इस फॉर्म में चेंज कर दिया, is equals to minus five. ठीक है, आगे सॉल्व करेंगे तो इसका क्या आ जाएगा हमें नाइन अपॉन फोर, ये भी हमने लिख दिया। ठीक है, तो अभी हमें जो है वो बी, हमें हमारा जो बी टर्म है हमें मिल चुका है। तो स्क्वायर करके दोनों तरफ हम उसको ऐड कर देंगे। हमें ये बाइनोमियल स्क्वायर है जो हमें वो मिल चुका है। ठीक है, तो इससे हमें कंपेयर करने पे ए और बी मिल जाएगा। तो ए और बी हमारा क्या हुआ, वाई हुआ, बी हुआ nine by four whole square. ठीक है, is equals to minus five, nine upon four the whole square क्या होता है, प्लस एटी वन बाई सिक्सटीन। ठीक है, तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो सिक्स क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे sixteen five eighty plus one eighty one upon sixteen, यहाँ पे आने पे वन अपॉन सिक्सटीन आंसर आ जाता है। ठीक है, तो अब हम इसको क्या करेंगे, स्क्वायर हटा देंगे। स्क्वायर हटाने पे क्या आएगा, y plus nine by four is equals to plus minus under root one upon sixteen.
ठीक है, so y plus nine upon four is equals to plus minus one one upon four root under root one upon sixteen को हम कैसे लिखेंगे, वन अपॉन फोर। ठीक है, तो y plus nine by four is equals to plus one by four और y plus nine by four is equals to minus one by four, plus minus form में हमने इसको लिख दिया। ठीक है, अभी हम पहले इसको सॉल्व करते हैं, y is equals to one one by four minus nine by four, तो आंसर आ जाता है y, y is equals to minus eight by four, y is equals to minus two. इसको सॉल्व करेंगे तो y is equals to minus one by four minus nine by four, तो इसको सॉल्व करने पे क्या मिलेगा answer minus ten by four, which means minus five by two. Okay, तो आंसर हमें क्या मिला, minus two comma five by two are the roots of the given equation. ठीक है, तो बढ़ते हैं अभी हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, सिक्स क्वेश्चन में दिया गया है five x square is equals to four x plus seven. इसको पहले हम एक्स टर्म को इस तरफ शिफ्ट कर लेंगे, so five x square minus four x is equals to seven. ठीक है, तो अब हम पहले क्या चेक करेंगे, हमारा एक्स कोएफिशिएंट जो है वो वन होना चाहिए, वन है नहीं है, यहाँ पे फाइव है, तो, तो थ्रू आउट हम क्या करेंगे, डिवाइड बाय फाइव कर देंगे, तो फिर क्या आएगा, x square minus four by five x is equals to minus is equals to seven upon five. ठीक है, अभी हमें जो इस टर्म का जो है वो टू ए बी के फॉर्म में चेंज करना है, इसको हमें इस टर्म को टू ए बी के फॉर्म में इसको फिट करना है, इसको बिठाना है। ठीक है, तो हम कैसे लिखेंगे, टू ए, ए तो अपना हो गया ये एक्स, ठीक है, बी को हम कैसे लिखेंगे, four upon five into two, two two अगर कैंसिल भी करते हैं तो हमारा फोर अपॉन फाइव एक्स ही रहेगा। ठीक है, तो इस टर्म को हमने इस फॉर्म में लिख दिया is equals to seven upon five. Guys यही मेन इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपको यही चेंज करते आना चाहिए, यही आपको आप, आपका जो है वो बी फाइंड करते आना चाहिए, फिर आप जो है इजीली आगे का सम जो है वो सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, और ये तुरंत नहीं आएगा, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा थोड़ा सा, तो फ्रीक्वेंटली प्रैक्टिस कीजिए। जो सिक्स छः क्वेश्चन आपके टेक्स्ट बुक में दिए गए हैं और जो मैंने आपको यहाँ पे सॉल्व किए वो फिर से एक बार दोबारा सॉल्व करते रहिए, तो आपको ये ज़रूर ईजी जाएगा। ठीक है, तो कंटिन्यू करते हैं अपने सम की तरफ। सो हम इसको कैसे लिखेंगे, x square minus two x into two upon five is equal to seven upon five. Okay, तो टू अपॉन फाइव स्क्वायरिंग करने के हमें दो, दोनों तरफ ऐड कर देंगे तो हमें मिल गया अपना बायनोमियल स्क्वायर। इसको इससे कंपेयर करेंगे, हमें ए और बी की वैल्यू में मिल जाएगी, तो ए माइनस बी तो होल स्क्वायर, तो ए बनता है x minus two upon five the whole square. इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो seven upon five plus two upon five whole square, तो उसको कैसे लिखेंगे, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसको अब हम पहले सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो ट्वेंटी फाइव इंटू सेवन होता है one seventy five, five into four होता है ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव हो जाता है वन ट्वेंटी फाइव। इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा one ninety five upon one twenty five. ठीक है, तो x minus two upon five is equals to plus minus under root one ninety five upon one twenty five. तो इसको हम और सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो आ, आ जाता है plus minus under root thirty nine upon twenty five, ठीक है। तो अब हम क्या क्या करेंगे, x minus two upon five is equals to plus under root thirty nine upon five और x minus two by five is equals to minus under root thirty nine upon five. Twenty five का रूट ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या आता है फाइव, ठीक है। तो x is equals to root thirty nine upon five plus two upon five और x is equals to minus root thirty nine upon five plus two upon five. तो ये जो दो टर्म्स हमें मिल चुके हैं are the roots of the given equation, ठीक है। ये जो दो है वो रूट्स है गिवन इक्वेशन के, ठीक है। अभी तक जितने भी समस्या आप चाहो तो एक बार सबके स्नैपशॉट ले लो, एक बार दोबारा से फिर से प्रैक्टिस करो, ये ये वन ऑफ द इम्पोर्टेंट है और टॉपिक, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much guys, see you in the next video.